देश में इस साल चावल का कैडियो ओवर स्टॉक नाम मालत रखा है अगले सीजन यानी अक्टूबर से आने वाले धान में भी उतपादन कमजोर आका जा रहा है देशी बाजार में चावल की कीमते बढ़ते चारी है इसे को देखते हुए सरकान शुकरवार को बड़ा नेड़े ले लिया चावल के निर्याद पर शुल्क लगाने का आदेश दे दिया गया है और केंडिके आदेश के अनुसार अब गैर बासमती चावल के नियाद पर 20% एक्सपोर्ट ड्यूटी लागू होगी ततकाल प्रभाव से या आदेश लागू कर दिया गया है बासमती और भाब दिये गये यानि प्री बॉयल्ड चावल को निर्याद शुल्क से मुक्त रखा गया है वित मंतराले के आदेश के संदर्भ में देश के चावल बाजार के आखड़ों पर नजर डालें तो 2021 से 22 में देश से कुल 17 मिलियन टन गैर बासमती चावल निर्याद हुआ था सहर चतिशित हिस्सा सफेज चावल का है शेश प्री बॉयल्ड और अन्य प्रकार के चावल है इस बीच खबर आ रही है कि 2 मिलियन टन चावल के कंसाइनमेंट लडान के बाद रवाना होंगे और इसके तैयारी में भी है साथी यहाँ पर कंसाइनमेंट भी अब एक्सपो जूटी की जद में आ जाएगा भारत दुनिया का सबसे बड़ा चावल निर्याद तक बन कर उभरा है 2021 से 22 में कुल 9.6 बिलियन डॉलर की कमाई चावल निर्याद से हुई है इस बीच अरब देशों से बासमती की अच्छी मांग बनी हुई है जबकि अफरीका और एशियाई देशों से भारतिय गयर बासमती चावल की मांग निकल रही है